तो आज हमारी रसोई में बनने वाली है ice cream, बस डेढ़ कप दूध से चार अलग अलग फ्लेवर की। और ये कौन कौन से फ्लेवर है ना, वो आपको आगे पता चलेगा। तो हाय दोस्तों, मैं कुसुम, स्वागत है आपका Kusum Rasoi में। तो चलिए हम बनाते हैं सबकी फेवरेट ये ice cream. मगर इसे बनाना शुरू करने से पहले आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने इसे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब के रेड बटन को प्रेस कर दें और साथ में लगे बेल आइकन को भी दबा दें ताकि नई रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए फटाफट हम इसे बनाना शुरू करते हैं। तो जैसा कि मैंने कहा, हम डेढ़ कप दूध से ice cream बनाएंगे, तो मैंने यहाँ पहले एक कप दूध लिया है। गैस को अभी हम ऑन नहीं करेंगे और इसमें डालेंगे हम वन फोर्थ कप चीनी। चीनी को मिक्स कर लें। इसी के साथ इसमें हम ऐड करेंगे हाफ कप मिल्क पाउडर। तो मैंने यहाँ half cup milk powder add किया है। अगर आपको मिल्क पाउडर का मिक्स करना है तो आप दो कप दूध लें और उसे थोड़ा गाढ़ा कर लें। उसके बाद one fourth cup milk powder add करें और जब मिल्क पाउडर दूध में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तो हम गैस को ऑन कर देंगे और एक उबाल आने देना है। तो जब हम नॉर्मल दूध से ice cream जमाते हैं ना तो थोड़ा हार्ड हो जाता है। तो ice cream को क्रीमी टेक्सचर देने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे कॉर्न स्टार्च या फिर अरारोट। तो मैंने यहाँ एक छोटा चम्मच लिया है कॉर्न स्टार्च और इसमें ऐड करेंगे हाफ कप दूध। तो दूध नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे गर्म है, ठंडा या फिर गर्म दूध हमें नहीं लेना। अगर गर्म दूध लेंगे ना तो इसमें छोटी छोटी गुठलियाँ बन जाएंगी। अब इस मिश्रण को एक हाथ से दूध में डालें और एक हाथ से चलाएं। गैस की फ्लेम को धीमा रखें और इसे कंटिन्यू चलाएं, नहीं तो तली से ये जल जाएगा, फिर ice cream का टेस्ट जो है वो ख़राब होगा। तो इस मिश्रण को हमें तीन से चार मिनट तक पकाना है। तो उतनी देर में दूध जो है वो गाढ़ा हो जाएगा। देखिए इसका टेक्सचर कितना क्रीमी है ना। इसे चेक कैसे करें कि ये परफेक्ट हमारा मिश्रण तैयार हुआ है या नहीं। इसे ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करना है और पतला भी नहीं रखना है। तो इसे अब चेक हम कैसे करेंगे, तो जिस चम्मच से आप चला रहे हैं उसके ऊपर पतला सा लेयर होना चाहिए, देखिए इस तरह से। तो अगर आपको लगे कि ये मिश्रण गाढ़ा हो गया है तो इसमें थोड़ा दूध मिलाकर इसे पतला कर लें। अब हम गैस को ऑफ़ कर देंगे और ये ठंडा होने के बाद और गाढ़ा होगा, ये भी ध्यान रखिएगा। अब इसे हमें रूम टेम्परेचर तक ठंडा होने देना है। तो ठंडा होने के बाद लगे इसमें गुठलियाँ अगर बन गई हैं तो मिक्सी जार में घुमा दें या फिर छन्नी से छान दें, तो भी आपका स्मूथ मिश्रण तैयार हो जाएगा। अब हम चार फ्लेवर वाली ice cream तैयार कर रहे हैं तो इस मिश्रण को हम चार भाग में डिवाइड कर लेंगे।
तो अब बारी है इनमें फ्लेवर डालने की। सबसे पहले हम वेनिला फ्लेवर डालेंगे तो मैं यहाँ दो तीन ड्रॉप वेनिला एसेंस डाल रही हूँ। अगर आप सारे मिश्रण से vanilla ice cream बनाना चाहते हैं तो एक टीस्पून ऐड करें, यानी छोटी वाली जो चम्मच होती है ना, उससे डालना है हमें। और दूसरे में डालेंगे आधा छोटा चम्मच चॉकलेट पाउडर। तो आप चॉकलेट पाउडर की जगह पे चोको चिप्स भी डाल सकते हैं या फिर जो भी चॉकलेट आपको पसंद हो उसके छोटे टुकड़े कट करके और इसमें ऐड कर दें। तो हो गया तैयार ये हमारा chocolate ice cream. तीसरा फ्लेवर है बच्चों की फेवरेट ओरियो ice cream. तो मैंने यहाँ ओरियो बिस्किट के छोटे टुकड़े तोड़ करके डाले हैं। आप इसकी जगह पे कोई भी चॉकलेट वाली बिस्किट को छोटे टुकड़े तोड़ करके और इसमें ऐड कर दें। तो ये हो गई तैयार हमारी ओरियो ice cream. अब बारी है चौथे फ्लेवर की। तो चौथा सीजनल फ्रूट आम का है। तो हम इसमें डालेंगे ढाई चम्मच आम के पल्प। तो आम के पल्प को तैयार करना बहुत आसान है। आम को छील कर उसके पल्प को निकालें और मिक्सी जार में डालकर ग्राइंड कर लें। तो हो गया तैयार हमारा मैंगो पल्प। तो कलर के लिए ना इसमें मैं दो बूंद येलो फूड कलर डाल रही हूँ। ये ऑप्शनल है, बस डालने से कलर आता है और कुछ नहीं। आपकी मर्ज़ी हो तो डालें या इसके बिना भी आप ice cream बना सकते हैं। तो ये मिश्रण हो गया तैयार। तो ice cream को सेट करने के लिए मैंने ये मोल्ड लिया है, कुल्फ़ी मोल्ड है ये। आप इसे चाहें तो बिना कुल्फ़ी मोल्ड के या ice cream मोल्ड के भी बना सकते हैं। ये जो छोटे वाले पेपर वाले कप होते हैं ना, आप इसमें भी सेट कर सकते हैं या फिर छोटे छोटे ग्लास होते हैं बच्चों के, इसमें भी आप सेट कर सकते हैं। तो हम सेट करते हैं कुल्फ़ी मोल्ड में। तो सबसे पहले गया हमारा वेनिला फ्लेवर और इसके बाद डालेंगे हम चॉकलेट फ्लेवर और इसी के साथ हम तीसरे में डालेंगे मैंगो फ्लेवर। तो आप चाहें तो इसमें आम के छोटे छोटे पीस कट करके भी ऐड कर सकते हैं। तो ice cream के साथ जब मैंगो बाइट आएगा तो बहुत ही मज़ा आएगा। और अब बारी है बच्चों की फेवरेट ओरियो ice cream की। तो हमें मतलब क्रंच से आप ओरियो बिस्किट की जगह पे कोई भी चॉकलेट फ्लेवर की बिस्किट को छोटे पीस में कट करके डालें और अब इसे हम कवर कर देंगे ताकि ice cream में क्रिस्टल ना बने। तो मैं यहाँ इसे एल्युमिनियम फोल्डर से रैप कर रही हूँ। आप पॉलीथीन सीट से भी इसे रैप कर सकते हैं, मतलब इसे कवर करने से। अब ice cream स्टिक डालने के लिए इसमें होल कर देते हैं और ice cream स्टिक को अंदर तक डालें ताकि जब हम ice cream को डिमोल्ड करें तो स्टिक हाथ में ना आए, ice cream में लगा रहे। तो ये हमारा ice cream तैयार है सेट होने के लिए। तो इसे हमें आठ से नौ घंटे तक फ्रीजर में जमने देना है। जब अच्छी तरह से जम जाएगा तब हम आगे की कार्रवाई करेंगे। तो मैंने इसे रात भर फ्रीजर में रखा था सेट होने के लिए। हमारा ice cream देखिए सेट हो चुका है।
तो ये तो हुआ नॉर्मल ice cream. अब हम इस पर कोटिंग करेंगे चॉकलेट की और बनाएंगे ऐसे चोकोबार। चोकोबार बनाने के लिए मैंने यहाँ एक कप लिया है डार्क कंपाउंड चॉकलेट और हाफ कप लिया है मिल्क कंपाउंड चॉकलेट। अब इसे मेल्ट करना होगा तो चॉकलेट को मेल्ट करने के लिए हम डबल बॉयलर यूज़ करेंगे, मतलब नीचे पैन में पानी रखेंगे उबलता हुआ और उसके ऊपर चॉकलेट के बॉल को रखेंगे। चॉकलेट अगर ज़्यादा कुक हो जाता है तो उससे कोकोआ बटर अलग हो जाता है, इसलिए चॉकलेट को हम हमेशा डबल बॉयलर या फिर माइक्रोवेव में 30 सेकेंड के लिए मेल्ट करते हैं। तो माइक्रोवेव में अगर 30 सेकेंड के लिए आप बेक करें ना तो 15 सेकेंड बाद निकाल करके उसे मिक्स करें, वापस से मेल्ट होने के लिए फिर 15 सेकेंड के लिए करें। अगर पहले मेल्ट हो जाता है तो पहले ही निकाल दें। आप ऐसा भी नहीं कर सकते हैं कि गैस के फ्लेम को हाई करें और बॉयलर को उस पर रख दें ताकि चॉकलेट जल्दी मेल्ट हो जाए। वो जल्दी मेल्ट नहीं होगा, आपका चॉकलेट जो पूरा ख़राब हो जाएगा। तो देखिए चॉकलेट जो है धीरे धीरे मेल्ट हो गया। अगर पानी ठंडा हो जाए तो पानी को दोबारा से गर्म करके उसके बाद फिर से चॉकलेट के बॉल को उस पर रख दें। तो ये देखिए ये हमारा ग्लेजी ग्लेजी चॉकलेट तैयार है। इसमें कोई भी अब चॉकलेट के टुकड़े नहीं बचे हैं। आप चाहें तो इसे छान भी सकते हैं। तो इसे एक हम बड़े ग्लास में डाल देंगे जिसमें कि हमारा ice cream आसानी से डीप हो जाए। अगर छोटे बर्तन में डालेंगे तो फिर ice cream को जब चॉकलेट में डीप करेंगे तो क्रैक्स आ जाएंगे। चॉकलेट को हमें रूम टेम्परेचर तक ठंडा होने देना है। अब बारी है ice cream को डिमोल्ड करने की। तो हाथ से इस तरह से गर्म करके और तब हम ice cream को बाहर निकालेंगे। तो एक ice cream निकालने के बाद बचे हुए ice cream को वापस फ्रीजर में रख दें, नहीं तो फिर वो मेल्ट हो जाएंगे। ये है हमारा वेनिला फ्लेवर ice cream. इसे चोकोबार बनाने के लिए मेल्ट चॉकलेट में हम डीप करेंगे। तो ध्यान रखें कि जो मेल्टेड चॉकलेट है वो रूम टेम्परेचर इतना ही गर्म होना चाहिए। अगर ये ज़्यादा गर्म रहेगा तो फिर ice cream का लेयर जो है वो चॉकलेट में गिर जाएगा और हाथ में डंडल आ जाएगी। और एक बात ध्यान रखें कि ice cream को कभी भी ज़्यादा देर तक चॉकलेट में डीप करके ना रखें, नहीं तो उस पर बहुत मोटा लेयर लग जाएगा। तो फटाफट घुमाएं, चॉकलेट की कोटिंग होती है इसे ऊपर कर लें और इसमें जो एक्स्ट्रा चॉकलेट है उसे निकल जाने दें। दो से तीन मिनट में चॉकलेट का लेयर जो है ना वो सूख जाता है। तो चॉकलेट की कोटिंग करने के बाद इसे फ्रीजर में रख दें। अब बारी है दूसरी चॉकलेट पे कोटिंग करने की। तो ये लिया मैंने चॉकलेट फ्लेवर का ice cream और इसमें चॉकलेट की अच्छी सी कोटिंग कर देंगे हम। तो दो बात ध्यान रखने लायक है, एक तो बर्तन छोटा नहीं होना चाहिए और दूसरा मेल्टेड चॉकलेट गर्म नहीं होना चाहिए। अगर बर्तन छोटा होगा तो चोकोबार पे क्रैक्स आ जाएंगे और अगर चॉकलेट गर्म होगा तो फिर वो ice cream पे चॉकलेट की लेयर नहीं होगी। अगर लगे कि चॉकलेट जम रहा है तो फिर उसे दोबारा से डबल बॉयलर में मेल्ट कर लें। और अब बचे हमारे दो ice cream, ये मैंगो ice cream और ओरियो ice cream. आप चाहें तो इस पर भी चॉकलेट की कोटिंग करके और इसे चोकोबार बना सकते हैं, मगर मैंने दो नॉर्मल रखे हैं और दो पर की है चॉकलेट की कोटिंग और बनाया है चोकोबार। आपको इन सब में से कौन सा फ्लेवर ज़्यादा पसंद आया कमेंट्स बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं और एंजॉय करें।